हैपी मोंसुन दोस्तों बारिश एंजोई कीजिए और जिनके इहां बारिश नहीं आ रहा है आ जाएगा और जिनके इहां बहुत ज़्यादा बारिश हो रहे हैं उनके लिए सो सोरी गौड ब्लेस यू बाकी छोटे चोटे टीप्स लेके आई हूं अकसर आप लोग भी फोलो करते हो वह आज दुबारा आपके साथ मैंने शेयर किया है जो में फोलो करती हूं नमबर वन ट्रीक है दोस्तों हिए हमिदी के कारण बहुत जादा स्वेटिंग होता है और बहुत जादा स्वेटिंग के कारण बोटी से मिनरल सॉल्ट निकल जाता है तो अकसर हमें पानी बहुत ज्यादा पीना चाहिए लेकिन साधा पानी कई बार अच्छा नहीं लगता तो थोड़ा सा शुगर और नमक मिला के भी पिया जा सकता है लेकिन रेडी मेट यह ग्लुकुंडी अगर हम मिला के पिए तीन चार चाम मच एक ग्लास पानी में तो तुरंत एनर्जी मिलता है तो ग्लुकंडी पीजी है और एनर्जीटिक रही है यह कोई प्रोमोशनल वीडियो नहीं है दूस्तों मैं आकसर करती हूं यह आपके साथ शेयर किया है नंबर टू टीप है दोस्तों नमक को लेके टेबिल के उपर जो नमक दानी होता है वह अकसर मॉश्चर के वाज़ सेंधा नमक लेती हूं मैं तो ऐसे नमक लेके नमक के अंदर थोड़ा सा डाल दोंगी चावल जो चावल हम राइस खाते न वहीं चावल है और अच्छी तरह से नमक के साथ हम मिला लेंगे और इसके बाद नमक दानी में हम डाल के रख लेंगे इस तरह से अगर नमक में च नमक चाहिए होगा तो नमक ही गिरता है चावल का दाना कोई भी नहीं गिरता और इस तरह से नमक साल भर भी नमक दानी में फ्री फ्रो रहता है तो है ना मज़ेदा ट्रीक दोस्तों और जो ओपन नमक दानी है उसमें भी चावल मिलाती हूं एक टीशू का पेपर ले लेती हूं या एक कपड़े का टुकड़ा और उसमें चावल को इस तरह से पोटली बना के और यह रील का जो धागा होता है उसी ध को मग यह पानी-पानी बिलकुल को नियों कुल मोश्चा नहीं लेता है चावल सारा मनचेर एब्सचर कर लेता अर्नमक हमारा बिलकुलramer लेता है इस टीप के लिए एक लाईक तो बनता है ना दोस्तों टी नमबर 3 दोस्तों एक मेजिक सथोल्योः्स बनाना है ये सेल्टक के साथ पहले भी मैंने शेयर किया है. लेकिन बरसात में बहुत ज्यादा helpful है. इसलिए दुबारा शेयर कर रहे हूँ. एक कप ले लिया है मैंने पानी और आधा कब विनिगर और दो चममच यहाँ पर मैंने डीश वार्षर ले और एक चम्मच वेकिंग सोडा और इनको अच्छी तरह से हम अभी मिला लेंगे यह रियक्शन हुआ है जाग आया है थोड़ी दिर में यह जाग कम हो जाएगा के बाद हम एक स्प्रेय बॉटल में इस सोलुशन को डाल के रख लेंगे बहुत दोस्तों कुछ भी साफ सफ़ा करना हो या कोई भी चीज में शाइन लाना हो यह सोलुशन का जबाब नहीं है ऐसे काउंटर टॉप हम पोच के रखेंगे तो कीडे मुकरा कुछ नहीं आएंगे और एक मज़ेदार खुशबू भी कीचन में रहेगा टीप नंबर फोर है दोस्तों बेसिन हम साफ सफाई कर बेसिन ऐसे सुख जाने के बाद इसके अंदर नेप्थालिन बॉल डालके रख लेंगे बरसात में कई बार पाइप के थ्रो जाम्स आ जाता है या बदबू भी आ जाता है हुमिडिटी के कारण तो नेप्थालिन बॉल डालके रखने से कोई जाम्स भी नहीं आएगा और रूम में एक खुशबू भी रह जाएगा टीप नंबर फाइब है दोस्तों यह कपूर दानी को लेके इस टाइप के इलेक्ट्रिक कपूर दानी आजकल सब के घर में होता ही है अगर आपके पास नहीं है तो एक ले लीजिएगा बहुत कॉसली है नहीं और इसके अंदर हम कपूर डालके ऐसे लाइट जलाके रखेंगे तो बरसात में जो सिलन बगरा होता है जो डैम्पनेस की वज़े से रूम में एक अजीब सा स्मेल हो जाता है कपूर के वज़े से यह डैम्पनेस का स्मेल नहीं आता है उल्टा एक फ्रेश स्मेल घर में पूरा होता है और बह अच्छी बात होता है और कपुर्ग जिनको पसंद नहीं है वो थोड़ा सा पानी डाल के और एसेंशियल ओयल भी डाल के रख सकते हैं चार पाज भून इससे भी अपका घर पूरा मेकेगा और बरसात का सिलन का कोई बदबुनी आएगा एक लाइक इसके लिए भी बनता है ना दोस्तों टिप नमबर 6 है दोस्तों हम पोचे के बालती में तो हम अकसर डेटल फिनाईल और लाइजल वगएरे डालते रहते हैं हफ अब कम आता है एक बार एटलिस हफते में हम नमक से पुछा लगाए तो और यह वास्तु के हिसाब से भी बहुत अच्छा होता है घर से नेगेटिविटी भी दूर होता है और बरसात के लिए भी बहुत अच्छा टीप है थैंक्स पूर वाचिंग हरे कृष्ण बहुत अचचा होता है झाल झाल झाल